सो नेक्स्ट टॉपिक है GOTO Statements. इनको हम Jump Statements भी बोलते हैं क्योंकि ये आपके प्रोग्राम में आपके कंट्रोल को, प्रोग्राम के कंट्रोल को जंप कराने के काम आता है। So they are also known as Jump Statements. ठीक है। सो बेसिकली क्या करते हैं, they are use to alter the normal sequence of a program. Normally कैसे काम करता है, एक के बाद एक सारी स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होती हैं, बट गो टू से आप बीच की कुछ स्टेटमेंट्स को स्किप कर सकते हो, डायरेक्ट किसी पर्टिकुलर लेबल के ऊपर, पॉइंट के ऊपर आ सकते हो। Now it will requires a label in order to identify the place where the branch is to be made. जैसे सपोज ये प्रोग्राम है, मैंने यहाँ पे लिखा गो टू लेबल और यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स है और यहाँ पे इसका लेबल मैंने स्पेसिफाई कर रखा है, तो प्रोग्राम सीधा जैसी ये स्टेटमेंट आएगी सीधा यहाँ पे आ जाएगा, ये सारी स्टेटमेंट्स जो बीच की हैं ये स्किप हो जाएंगी। ऐसे अगर आपको वापस जाना है प्रोग्राम में तो कैसे, सपोज लेबल है, यहाँ पे स्टेटमेंट्स लिखी हुई हैं, यहाँ पे गो टू लेबल हुआ तो कंट्रोल दोबारा से यहाँ पे चला जाएगा। तो ये होता है गो टू का यूज़, जिसमें हम अपने प्रोग्राम को डायरेक्टली कुछ स्टेटमेंट्स को स्किप करा के किसी भी लोकेशन के ऊपर लेके जा सकते हैं। बट देखो GOTO Statements हायर लैंग्वेजेस में जैसे कि Java के अंदर अवॉइड किए गए थे। सो, क्यों अवॉइड करते हैं? क्योंकि they may lead to a code that is hard to follow. So may lead to a code which is hard to follow. कई बार आपका कोड इनफाइनाइट लूप के अंदर भी जा सकता है इसमें, ठीक है। सो गो टू का यूज़ तो करते हैं, but it is advise that अगर आपको गो टू के बिना आप लिख सकते हो तो आप अपने प्रोग्राम को विदाउट यूजिंग गो टू ही लिखो। Now let us come to the example of go to. एक सिंपल सा Example मैं आपको लिख के दिखा रहा हूँ गो टू का और कैसे एग्जीक्यूट होता है वो आपको मैं एक्सप्लेन करता हूँ। सपोज़ हम एक किसी भी नंबर की टेबल प्रिंट करा रहे हैं, let us से आई की टेबल प्रिंट करा रहे हैं, और एक वेरिएबल मैंने ले लिया जे जिसको मैंने वन रखा। यूज़र से आई की वैल्यू ले लेते हैं, so print f enter the number, scan f percentage d ampersand I, I के अंदर यूज़र से नंबर ले लिया। अब देखो यहाँ पे मैं लेबल क्रिएट कर रहा हूँ, लेटेस्ट से मैंने लेबल बनाया लेबल वन, और लेबल के आपको आगे कोलन लगाना है। सिंपल इस लिख दिया, कुछ नहीं है इसके बाद। इसके बाद मैंने लिखा print f percentage d और मैं इसकी टेबल प्रिंट करा रहा हूँ। So percentage D, again percentage D, और हर इटरेशन पे जे की वैल्यू को इंक्रीमेंट कर रहे हैं। ठीक है, सिंपल यहाँ पे हम टेबल प्रिंट करा रहे हैं। अब देखो if J is less than equals to ten, अगर जे की वैल्यू दस से कम या उसके बराबर है तो मैं करूँगा गो टू लेबल वन। ठीक है, so then go to label one. अब इसको एक बार देखो कैसे हो रहा है। जे की वैल्यू क्या है वन, पहली बार प्रिंट हो जाएगा। जे की वैल्यू इंक्रीमेंट हो गई, क्या हो गई टू। क्या जे की वैल्यू दस से कम है? यस, सो कंट्रोल दोबारा यहाँ चला गया। अगेन ये प्रिंट हुआ फॉर जे टू, जे की वैल्यू क्या हो गई तीन, दोबारा कम है, दोबारा यहाँ चला गया। कब तक जाता जाएगा? जब तक जे की वैल्यू दस या उससे कम रहेगी। जैसे ही जे की वैल्यू इलेवन होगी ये ख़त्म हो जाएगा, ये वापस से लूप के ऊपर नहीं जाएगा, मतलब लेबल पे नहीं जाएगा। So it is actually working like a loop, it is actually working like a loop. तो इस तरह से आप गो टू का यूज़ कर सकते हो किसी भी एक लोकेशन पर दोबारा से जाने के लिए, या कुछ पार्ट्स को बीच के स्किप करने के लिए भी गो टू का यूज़ किया जाता है। ठीक है, so this is all about the GOTO Statement.